Hey guys, welcome back to my channel. तो गाइस, आप भी करना चाहते हैं अपने बालों को रातों रात लंबा? हाँ, आपने सही सुना है, आप रातों रात अपने बालों को लंबा कर सकते हैं। आपके बाल एकदम यानी कि लंबाई उनकी रुक गई है, आपके बाल घने नहीं होते, ना शाइनिंग करते हैं, आपके बालों में जो रूखापन है बहुत ज़्यादा आ गया है, बाल में दो मुँहे बाल इतने ज़्यादा हो गए हैं कि ये समस्या हर किसी की हो गई है, नॉर्मल समस्या होने हो गई है ये तो दो मुँहे बालों की। और डैंड्रफ हमारे बालों में ऐसे होता है कि सामने वाले के सामने जाते हैं तो भी बहुत ज़्यादा शर्म आती है। हम किसी फंक्शन पार्टी में कहीं भी जाते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा बालों की समस्या को लेकर बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ता है, यानी कि अच्छा नहीं लगता। बट आप आपको लोग पूछेंगे कि आपने अपने बालों में क्या लगाया ऐसा कि आपके बाल इतने ज़्यादा ग्रोथ करने लग गए हैं, काले हो गए हैं। एज से पहले ही किसी के बाल हैं ब्लैक यानी कि वाइट से ब्लैक से वाइट हो जाते हैं। तो आप ऐसी ही समस्या से बच सकते हैं। लोग आपसे खुद पूछेंगे कि आपने कौन सी रेमेडी ट्राई करी है, कौन सा प्रोडक्ट यूज़ किया है। मैं आपको ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो बड़े-बड़े प्रोडक्ट से भी ज़्यादा महंगा काम करेगी। तो आप वीडियो को इसको स्किप बिल्कुल ना करें, वरना बिल्कुल समझ में नहीं आएगी। मैं आपको बताऊँ किस तरीके से इसको यूज़ करना है, कब कब यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, किस तरीके से यूज़ करना है और किस टाइम यूज़ करना है। तो देख सकते हैं यहाँ लिया है मैंने, देख सकते हैं चाय पत्ती। चाय पत्ती कितने ज़्यादा बेनिफिट है हमारे बालों की। हमारे बालों की एक तरीके से जान सी होती है चाय पत्ती। तो चाय पत्ती यानी हम लोग जैसे कि वीक में अगर दो बार भी चाय पत्ती का यूज़ करते हैं बालों में तो हमारे बालों की जो ग्रोथ है वो एकदम जैसे किसी की रुक रही है बालों की ग्रोथ वो एकदम स्टार्ट हो जाती है। आपके बाल इतने ज़्यादा लंबे हो जाएंगे कि आपको कंघी करने में भी दिक्कत आएगी, कि आप लोग बोलोगे कि आप लोग जैसे बालों को कटवाओगे वैसे आपके बाल डबल बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे। और जैसे ही आप सुबह उठ के अपने बालों को देखेंगे तो आपके बालों का जो रिजल्ट है वो आप खुद देख लोगे। इस तरीके से ये ले गया मैंने बाउल, और बाउल के अंदर डाल दिया पानी। पानी यहाँ मैंने नॉर्मल डाला था, ना कोई गर्म पानी डाला, ना कोई फ़िल्टर का पानी डाला, नॉर्मल पानी डाला। एंड इसके अंदर आप डाल देंगे चाय पत्ती। चाय पत्ती हम लोग दो चम्मच डाल देंगे। चाय पत्ती हमारे बालों की जड़ें उनको मजबूत करती है, काला करती है और हमारे बालों में जो भी दिक्कत होती है उसको ख़त्म करती है। क्योंकि हमारे बालों को भी प्रोटीन तो चाहिए ही होता है, न्यूट्रिशन तो चाहिए होता है हमारे बालों को भी। तो आपको जो न्यूट्रिशन और प्रोटीन प्रोवाइड कराती है वो हमारी एक तरीके से चाय पत्ती होती है। चाय पत्ती हर किसी के घर में मिल जाती है, इसलिए मैंने यहाँ आपके साथ चाय पत्ती की रेमेडी शेयर की है। ये एक महंगे प्रोडक्ट का जैसा काम करेगी आपके बालों में। आप महंगा प्रोडक्ट लगा रहे हो वो लगाना भूल जाएंगे। इस तरीके से देख सकते हैं ये उकल गई है। तो हमें इसके अंदर इस तरीके से उकालना है कि जो इसके सारा जो गुण है, जो चाय पत्ती है वो पानी के अंदर मिक्स हो जाए, पानी के अंदर इसके जो सारे गुण हैं वो छूट जाएं। तो यहाँ लिया है कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता का काम बहुत ज़्यादा होता है हमारे बालों के लिए। बहुत लोगों को पता नहीं होता कि कड़ी पत्ता हमारे बालों में क्या फ़ायदा करता है, तो मैं आपको आज बता देती हूँ।
जो किसी के बाल शाइनिंग नहीं करते ना कि रूखे रूखे से रहते हैं, बाल खुले करते हैं, किसी फ़ंक्शन या पार्टी में जाते हैं तो बाल खुले करते हैं तो इतने ज़्यादा उलझ जाते हैं, इतने ज़्यादा गंदे से लगते हैं कि हमें बहुत यानी कि एकदम यानी कि शाइनिंग नहीं करते हैं और हमारे बाल एकदम सिल्की सिल्की नहीं रहते हैं। उसी का काम चाय ये करती है, कड़ी पत्ते करते हैं। चाय पत्ती और कड़ी पत्ते इसी का काम करते हैं। और जैसे हम लोग कड़ी पत्ता इस मैंने तो यानी कि वो जो नॉर्मल कड़ी पत्ते होते हैं, जैसे कि फ्रेश होते हैं, वो वाले लिए थे। आप इसको, आपने अगर सुखा रखे हैं तो आप सूखे हुए भी ले सकते हैं। अगर आपके पास सूखे हुए कड़ी पत्ते हैं, यानी पत्ते हैं, उनको आप मेहंदी के अंदर भी डाल के यूज़ कर सकते हैं, अगर आप मेहंदी का यूज़ करते हैं तो। बट मैं आपको जो रेमेडी बता रही हूँ ना, मेहंदी से भी डबल यूज़फुल रहेगी आपके बालों के लिए। एंड आपके बालों में जो रिज़ल्ट दिखाई देगा ना, आप मुझे खुद कमेंट करके बताओगे कि आपने यानी कि मैंने आज तक ये रेमेडी आपके साथ शेयर क्यों नहीं की। इस तरीके से देख सकते हैं, मैंने निकाल ली है, एकदम गर्म है और गर्म को तो आप बिल्कुल बालों में ना लगाएँ, मैं आपको बिल्कुल पहले ही सजेस्ट कर रही हूँ। एंड इसका कलर देख सकते हैं कितना ज़्यादा आ गया है, यानी कि पूरा जो कस था कड़ी पत्ते कड़ी पत्ते का और चाय पत्ती का, वो पूरा पानी के अंदर मैंने निकाल लिया है। इस तरीके से नींबू डाला है। बहुत लोगों को दिक्कत होती है कि नींबू हमें नहीं डालना है, नींबू से बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, बट आप इसके अंदर क्वांटिटी थोड़ी कम डालोगे तो नींबू के, नींबू आपके नुकसान की जगह आपके बालों में फ़ायदा पहुंचाएगा। नींबू हमारे बालों में जो डेंड्रफ होता है, जो हमारे बाल एक्स्ट्रा हेयर नहीं आ रहे हैं, हमारे बाल दो मुँहे होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब डालेंगे इसके अंदर शैम्पू। एंड शैम्पू हमारे बालों में तो आपको पता ही है, वैसे भी शाइनिंग लाता है, हमारे बालों को सिल्की करता है एंड हमारे बालों को काला करने में काम आता है। मैंने आपको ये दिखाया कि मैंने यहाँ क्लिनिक प्लस वाला ही शैम्पू लिया है, तो आपको ऐसा नहीं है कि आपको भी यही लेना। आप जो शुरू से जो शैम्पू यूज़ करते हैं आप वही लें। एंड पूरा शैम्पू इसके अंदर डाल देंगे। ये जो जो गंदगी होती है बालों की, वो पूरे को निकाल देता है। अगर आपको शैम्पू स्किप करना है इसके अंदर तो आप कर सकते हैं, बट मैं एडवाइस करूँगी कि आप ये जो ज़रूर डालें, क्योंकि मैंने पूरी रेमेडी में आपको एक ऐसी ऐसी चीज़ें बताई हैं जो आपके बालों को बिल्कुल भी इफ़ेक्टिव नहीं करेंगी, मतलब बिल्कुल भी ख़तरा नहीं रहेगा आपके बालों के लिए, आपके बालों के लिए फ़ायदा ही रहेगा। एंड इस तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे जिससे शैम्पू भी अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए, नींबू और शैम्पू। ये ये चारों चीज़ें जो मैंने आपको बताई है वो इतनी ज़्यादा रिजल्टेंट है, मतलब कितना जल्दी रिजल्ट दिखाती है कि आपको यकीन नहीं होगा कि आपके बाल भी सबसे लंबे हो जाएंगे, सबसे घने हो जाएंगे और आपके बाल इतनी ज़्यादा शाइनिंग करेंगे और काले हो जाएंगे कि आपको खुद को यकीन नहीं होगा। एंड आपको इस रेमेडी को कब कब यूज़ करना है मैं आपको बता देती हूँ। आपको इस रेमेडी को जैसे हम लोग शैम्पू करते हैं बालों को, उसी टाइम यूज़ करना है। अगर आप एक घंटे पहले लगा के अपने बालों में छोड़ दोगे तो इसके अंदर शैम्पू है, आपके बाल उलझना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपको जब शैम्पू करना है तभी इसको लगाना है और तभी इस बालों को धो लेना है। उसके बाद में आप इसके अंदर मतलब कि कोई भी ऑयल लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं। एंड आपके बाल उसके बाद में आप अगर धोगे इस इस रेमेडी से अपने आप बालों को धुलोगे आप, तो उसके बाद में रिज़ल्ट देखना, आपके बाल इतने ज़्यादा शाइनिंग करेंगे और इतने ज़्यादा सिल्की रहेंगे कि आपको खुद को यकीन नहीं होगा।
एंड बहुत लोगों को दिक्कत होती है कि हमें इसको कब कर, कब यूज़ करना है, मतलब कि कितनी बार यूज़ करना है वीक में। तो हमें इसको वीक में ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। वीक में आप इसको डेली भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको डेली यूज़ करना है। लेकिन आप लोग तो वैसे भी बालों को डेली तो धोते नहीं होगे, जब भी आप बालों को धोएं तभी इसको यूज़ कर सकते हैं, बट इसको आप स्टोर करके नहीं रख सकते। स्टोर करके आप तभी रख सकते हो जब आप इसमें शैम्पू ना डालें। अगर आपको शैम्पू नहीं डालनी है तो आप स्टोर करके रख सकते हो। जब आपको बाल धुलना है तब आप शैम्पू डाल के इस रेमेडी के अंदर और फिर इसको बालों में अप्लाई कर सकते हो। इस तरीके से देख सकते हैं कितनी आसानी से बनी और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है हमारे बालों के लिए। तो गाइज़ आप भी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। आपके लिए मैंने स्पेशली ये रेमेडी बनाई है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye.